अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सुहेला, आप देख रहे हैं suhaila ki rasoi। आज हम बनाएंगे आलू की सब्ज़ी पूरी। एक कढ़ाई लेंगे, 1.5 टेबल स्पून ऑयल, 2 से 3 लाल मिर्च तोड़ लेंगे उसमें, एक स्पून साबुत धनिया, हाफ स्पून सौंफ, हाफ स्पून ज़ीरा और 1/4 स्पून मेथी दाना, 1/4 स्पून कलौंजी, हींग 2 पिंच। ये सब हम ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको क्रैकल कर लेंगे, अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक चटका लेंगे। 3 टमाटर, थोड़ा सा अदरक, थोड़ी सी हरी मिर्च और ये है एक प्याज छोटा, इनको ऐड करेंगे। 1 स्पून गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। प्याज टमाटर सॉफ्ट होने तक हम पकाएंगे। फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो रेसिपी लाइक, कमेंट और शेयर कर दीजिए। नमक स्वाद अनुसार ऐड करेंगे और हल्दी 1/4 स्पून हम, और इसमें कुछ मसाले नहीं ऐड करेंगे, बस इतना ही डालेंगे। मैश हो गए प्याज टमाटर हमारे, सॉफ्ट हो गए एकदम से। हलवाई स्टाइल रेसिपी है, ढाबा स्टाइल। यह है ½ kg आलू, बॉयल आलू है। इन्हें ऐसे ही रफली तोड़ लेंगे, इसमें ज़्यादा बारीक नहीं करने हैं हमें। ये रस्सा आलू की सब्ज़ी है, रस्सा भाजी, rassa batata bhaji, बहुत मज़े की है। इसके साथ में हम अजवाइन की पूरी बनाएंगे। आलू मैंने सारे तोड़ लिए, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। मैंने 2 आलू बचा लिए थे, ज़्यादा थे ये आलू। मिक्स करेंगे और एक बॉयल आने देंगे। ये थोड़ी सी कसूरी मेथी है, ये ऐड करेंगे। एकदम हलवाई स्टाइल रेसिपी है, बहुत मज़े की रेसिपी है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई करना। कवर करके रख देंगे, थोड़ा सा और मैश कर देंगे। जो मोटे आलू होंगे थोड़ा टूट जाएंगे। बॉयल आ गया आलू को, मीडियम फ्लेम पे हमने ढक के रखा था, फिर इसको कवर करके। फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताया करें। और ये है, मैंने सिंपल आटा गूँथ लिया था, इससे हम बनाएंगे पूरी। ये गेहूं का आटा है, गुंदम का, बिल्कुल वह है चक्की वाला आटा, कोई स्पेशल नहीं है। हम सिंपल आटा जो रोटी के लिए गूंथते हैं हम उसी से बनाएंगे। हमने कोई इसमें ऑयल या सूजी या नमक कुछ नहीं लगाया है, सिंपल प्लेन है ये।
छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे पूरियों के लिए। सारी लोइयाँ मैं ऐसे ही बना लूँगी। ये है अजवाइन, इस पे हम पूरी पे लगा देंगे ऐसे। मैं ऐसे ही लगाती हूँ पूरी के अलग से। अगर मैं आटा गूंदती तो उसमें डालती मैं, बस ये मेरे पास गूंदा हुआ था। ऑयल गर्म होने के लिए रख देंगे हम और छोटी छोटी पूरी बेल लेंगे हम एक ऑयल शेप में। बहुत मज़े की रेसिपी है फ्रेंड्स, बच्चे एकदम खुश हो जाते हैं ये चीज़ें खाकर। गर्मी ज़्यादा हो रही है तो सिंपल खाना खाएं, वेज खाना खाएं, नॉन वेज मत खाएं इतनी गर्मी में। फूली फूली एकदम बढ़िया पूरी बनेगी। इस तरीके से बनाएं। पूरी हमारी एकदम फूल रही हैं। सारी पूरी मैं ऐसे ही बना लूँगी फ्रेंड्स। हमने कोई इसमें सूजी, मैदा, सोडा कुछ नहीं डाला, सिर्फ गेहूं के आटे की है ये। ऐसे ही मैं और बना लूँगी। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखा करें फ्रेंड्स, वीडियो स्किप मत किया करें। मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और मेरी रेसिपी आप किस शहर किस मुल्क से देख रहे हैं ये भी ज़रूर बताया करें। मुझे खुशी होती है आपके कमेंट पढ़ के, आपके बहुत प्यारे प्यारे कमेंट होते हैं तो मुझे खुशी होती है पढ़कर। देखें माशाअल्लाह कितनी अच्छी अच्छी पूरी बन रही है हमारी फूली फूली। हलवाई स्टाइल आलू की सब्ज़ी और पूरी बहुत मज़े की बनती है। इस रेसिपी से ज़रूर बनाएं एक बार। गोल्डन होने तक हम सेक लेंगे पूरी को, फ्राई कर लेंगे। एकदम फूली फूली पूरी बन रही है। हमने कच्चे आम की लौंजी बनाई थी, उसकी रेसिपी भी मैंने शेयर की है आलू के पराठे के साथ, वो रेसिपी भी ज़रूर देखें। देखें एकदम ऊपर से क्रिस्पी, ऐसे टोस्ट करने से भी एकदम हवा नहीं निकल रही, इतनी फूली फूली पूरी है। डिश आउट कर लेंगे। मज़ेदार आलू की सब्ज़ी हमारी तैयार है और फूली फूली पूरी अजवाइन वाली। अजवाइन ज़रूर लगाएं, बच्चों को फ़ायदा देता है, गैस में बच्चों को हज़म हो जाती है ये ऑयली चीज़ें। सैलेड रख देंगे।
ये हमने चटनी पीसी थी, कच्चे आम की चटनी। मैंने इसकी रेसिपी शॉर्ट वीडियो में शेयर की है। कच्चे आम पुदीने की चटनी है फ्रेंड्स, बहुत मज़े की रेसिपी है ये भी। इसकी भी मैंने वीडियो शेयर की है। प्लीज़ मेरी सब वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कर दीजिए। और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखा करें। दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।